Hello students, welcome back to organised knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे वर्कशीट नंबर 18 4 CLASS 6 विज्ञान की बच्चों ये वर्कशीट है जो आपके लिए सेकेंड दिसंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की वर्कशीट में हम प्रकाश जो चैप्टर है हमारा बेटा वो कंटिन्यू करेंगे, प्रकाश छायाएं एवं परावर्तन। प्रकाश सदैव सीधी रेखा में गमन करता है। तो बेटा जो प्रकाश है उसकी जो किरणें हैं वो हमेशा सीधी रेखा में गमन करती हैं, ऐसा नहीं है कि वो जो है ऐसे मुड़ती हुई जाती हैं। इसके लिए हम एक एक्टिविटी करेंगे। एक्टिविटी क्या है? एक पाइप का टुकड़ा लीजिए या चार्ट पेपर को गोल बनाकर पाइप जैसा कर लीजिए। तो आप इस तरह से एक पाइप का टुकड़ा ले सकते हैं या आप चार्ट जो होता है उसको भी ऐसे रैप करके और उस, उसको भी पाइप की तरह ही आकार दे सकते हैं। एक मोमबत्ती जलाकर टेबल पर रख दीजिए। अब मोमबत्ती को देखिए सीधी पाइप के अंदर से। तो इस तरह से आपको मोमबत्ती देखनी है। पाइप को मोड़कर मोमबत्ती को देखने की कोशिश कीजिए, फिर आपको इस तरह से पाइप को मोड़कर उसको देखने की कोशिश करनी है और जो भी आपका रिजल्ट है उसको आपको लिखना है। अब आप बताएंगे कि क्या आप सीधी पाइप से आप मोमबत्ती को देख पाए? तो बेटा जब पाइप आपकी बिल्कुल ऐसे सीधी है तो क्या आप मोमबत्ती को देख सकते हैं? तो बेटा जब आप ऐसे देखेंगे, आप इस जो गतिविधि है इसको ज़रूर करके देखिएगा। तो जब आप ऐसे मोमबत्ती को देखते हैं तो आप जो मोमबत्ती है उसको देख पाएंगे। तो आप यहाँ पर लिख देंगे हाँ हम मोमबत्ती को देख पाए। दूसरा क्या है प्रश्न, क्या हुआ जब आपने पाइप को मोड़कर मोमबत्ती को देखने की कोशिश की? तो क्या होगा जब आपने पाइप को मोड़कर मोमबत्ती को देखने की कोशिश की, मोमबत्ती दिखाई नहीं दी। ठीक है, आप लिख देंगे मोमबत्ती दिखाई नहीं दी। ठीक, तो बेटा ये आपका क्या है, ये आपका यहाँ पर निष्कर्ष हो गया कि जब हमने ये गतिविधि की तो हमें क्या दिखाई दिया। ठीक है, तो मोड़ने से क्या हुआ कि जो प्रकाश है वो मोमबत्ती का प्रकाश हमारी आंखों तक नहीं पहुंचा, जिसके कारण हमें मोमबत्ती दिखाई नहीं दी। इससे यहाँ पर स्पष्ट होता है कि जो प्रकाश है वो सीधी रेखा में चलता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हम करेंगे जो है पिन होल कैमरा कैसे बनाएं। सो पिन होल कैमरा जो है कैसे बनाएंगे, बहुत ही आसान है। एक गत्ते का बॉक्स लेकर एक किनारे पर ट्रेसिंग पेपर या तेल लगा हुआ पेपर लगा दीजिए। तो गत्ते का बॉक्स जो है, ये जो शू बॉक्स आते हैं जिसमें जो जूते हैं या चप्पल हैं, वो जो बॉक्स होते हैं ना शू बॉक्स, ठीक है, वो बॉक्स जो है आप ले सकते हो। सो गत्ते का बॉक्स लेकर एक किनारे पर, एक किनारे पर उसके क्या लगा देना है आपने, ट्रेसिंग पेपर। यहाँ पर जैसे यहाँ पर ट्रेसिंग पेपर लगा दिया या तेल लगा हुआ पेपर आपको यहाँ पर लगा देना है। दूसरे किनारे पर बीच में एक छोटा छेद कर दीजिए इस तरफ, ठीक है, यहाँ पर पेपर लगाया है तो इसके बिल्कुल पीछे की तरफ एक छोटा सा छेद कर देना है।
अब छेद वाले हिस्से को किसी चमकदार वस्तु जैसे कैंडल या दिन में पेड़ की तरफ कर दीजिए। इस तरह से यहाँ पे जैसे कैंडल रखती है। अब आपको वस्तु का प्रतिबिंब ट्रेसिंग पेपर पर नजर आ जाएगा। तो अब जो वस्तु है यानी जैसे मोमबत्ती है उसका जो प्रतिबिंब है वो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखाई देगा जैसे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। पिन होल कैमरा संबंधित जानकारी। तो बेटा इसमें हमने जाना कि पिन होल कैमरे से प्रतिबिंब जो है वो उल्टा बनता है। तो आप देख पा रहे हो मोमबत्ती की लो जो है वो यहाँ पर देखिए उल्टी दिखाई दे रही है। तो यानी जो पिन होल कैमरा है उससे जो प्रतिबिंब बनेगा वो कैसा बनेगा, वो उल्टा बनता है। सेकंड क्या है, प्रकाश के सीधी रेखा में चलने के कारण वस्तु के ऊपर से आने वाली प्रकाश की रेखाएं और वस्तु के नीचे से आने वाली प्रकाश की रेखाएं एक दूसरे को पिन होल में काटती हुई सीधी चली जाती हैं। सो प्रकाश की जो सीधी रेखा में चलने के कारण क्या होता है, ऊपर से आने वाली रेखाएं और नीचे से आने वाली रेखाएं एक दूसरे को काटते हुए जो है सीधी चली जाती हैं। प्रतिबिंब बहुत साफ नहीं होता क्योंकि कम प्रकाश पिन होल से अंदर आ पाता है, इसलिए जो प्रतिबिंब है वो बिल्कुल एकदम साफ नहीं होता। प्रतिबिंब रंगीन होता है और यह एक बहुत महत्वपूर्ण अंतर है प्रतिबिंब और छाया में। ये जो प्रतिबिंब है, देखो बेटा, छाया जो है वो हमेशा जो है उस वो डार्क होती है, वो काली होती है, लेकिन जो प्रतिबिंब है वो क्या है, रंगीन होता है। तो यही एक मेन अंतर है प्रतिबिंब और छाया में, ठीक है। तो जैसा आप यहाँ पर भी देख पा रहे हो कि ये जो पेड़ है, जब हमने इसको पिन होल कैमरा बना के देखा तो इस तरह से देखिए ऊपर से आने वाली प्रकाश की किरणें और नीचे से आने वाली प्रकाश की किरणें एक दूसरे को काटती हुई कुछ इस तरह से प्रतिबिंब बनाती हैं। और ये प्रतिबिंब कैसा है, प्रतिबिंब उल्टा है, ठीक है, साफ नहीं होता है, उल्टा है, रंगीन होता है। ओके, सो इस तरह से आप भी खुद भी जो है पिन होल कैमरा घर पर बनाइए और इस गतिविधि को इस पिन होल कैमरा बनाकर इसकी पिक्चर, इसकी वीडियो जो है वो ज़रूर अपनी टीचर के साथ शेयर कीजिए। नेक्स्ट देखिए, हमें सूर्य को सीधे कभी नहीं देखना चाहिए। तो बेटा सूर्य को जो है हमें सीधे नहीं देखना चाहिए क्योंकि सूर्य से आने वाली जो उसमें कुछ हानिकारक किरणें होती हैं जो हमारी आँखों के लिए अच्छी नहीं होती। सभी गतिविधियां अभिभावकों या किसी बड़े की उपस्थिति में करें। तो ये जो गतिविधियां हैं ये जो है आप किसी बड़े की उपस्थिति में ही करें, ठीक है। तो ये थी बच्चों आपकी आज की वर्कशीट। आई होप बेटा आपको ये जो वर्कशीट है, ये जो एक्टिविटीज़ हैं ये क्लियर हैं और दोनों एक्टिविटी आपको खुद से करके देखनी है। पिन होल कैमरा आपको बनाना है, इसका जो पिक्चर है इसको अपनी टीचर के साथ शेयर करना है। सो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। And thanks for watching, have a nice day.